Good evening everyone. कल का जो आईआईटी एडवांस का पेपर हुआ था उसके दोनों पेपर का Analysis Physics वाले पार्ट का मैं लेकर के आपके सामने आया हूँ। मैंने वैसे सुबह की वीडियो में आपको शॉर्ट में बता दिया था कि पेपर कैसा था। फर्स्ट पेपर जो था थोड़ा ज़्यादा स्कोरिंग था और जो सेकंड पेपर था वो थोड़ा सा बच्चों को टफ लगा, क्योंकि उसमें दो तीन क्वेश्चन ऐसे थे जिनका लुक एंड फील थोड़ा सा जो है ऐसा था कि उनको बच्चों को सोचने में थोड़ा टाइम लगा, इसलिए बच्चों ने फीडबैक ये दिया कि पेपर टफ है, लेकिन सॉल्व करने पे जब उसको देखा तो पेपर टफ नहीं था। दो से तीन क्वेश्चन ऐसे थे जिनकी लैंग्वेज थोड़ी सी ऐसी थी कि या तो लैंग्वेज बोल दो या उसकी गणित बोल दो, मैथमेटिक्स थोड़ी सी जो है ऐसी थी कि उसमें टाइम लग गया। तो वैसे बच्चों देखा जाए तो ओवरऑल पेपर जो है स्कोरिंग है। आपको कुछ जानकारी और दे दूं, हमारा जो रिलायबल का टीम है, पूरी टीम ने Physics केमिस्ट्री मैथ्स तीनों के वीडियो सॉल्यूशंस ऑलरेडी रेडी कर दिए हैं। आपको रिलायबल के यूट्यूब चैनल पे वो सारे सॉल्यूशंस अवेलेबल हैं। उसके अलावा पीडीएफ फॉर्मेट में आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं, अपने आंसर्स मैच कर सकते हैं और अपने जो मार्क्स का एनालिसिस है वो कर सकते हैं। मोटा मोटी पिछले साल और इस साल की अगर हम तुलना करें तो जो पेपर का थोड़ा सा जो टफनेस था, हल्का सा लाइटर साइड पे था पिछले साल के कंपैरिजन में, थोड़ा सा इजी था पेपर, ख़ास तौर पे मैथ्स वाला जो पार्ट था। उस वजह से आप ये कह सकते हो जो लास्ट ईयर रैंक्स आई थी उनमें आप 10 से 15 मार्क्स जो है और जोड़ सकते हो। जैसे मान लीजिए 200 मार्क्स पे आपकी कुछ रैंक आई है, लेट से एक्स रैंक आई है, तो वही एक्स रैंक जो है आपकी 210 215 पे आएगी। तो ऐसा प्रतीत हो रहा है, ऐसा लग रहा है सारी दुनिया के बच्चों के जितने भी लोगों ने पेपर दिया उनका फीडबैक देखकर ऐसा लग रहा है कि इस बार कट ऑफ हल्की सी ऊपर जा सकती है। बट लोअर साइड में जहाँ पे लोअर जहाँ पे आपकी कट ऑफ होती है, सिलेक्शन वाली जो कट ऑफ होती है, उसमें कोई ख़ास असर होता हुआ मुझे नज़र नहीं आ रहा है, वो मोर और लेस वही रहने वाली है। सो, चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। Paper 1 और 2 का एनालिसिस है Physics का। ये कल 26 मई को हुआ था और इसमें ढाई लाख लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। ढाई लाख लोग सेलेक्ट किए गए थे, पर लगभग एक लाख इक्यासी बयासी हज़ार जो भी डेटा आईआईटी ने रिलीज़ किए थे उन्होंने फॉर्म भरा था एडवांस के लिए और उन्होंने पेपर दिया। एग्जैक्ट डेटा भी आ जाएगा कि एक्चुअल में कितने बच्चों ने पेपर दिया। तो if you talk about first paper, तो it was a balanced paper. हम लोगों ने सात दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने प्रेडिक्ट किया था कि जो इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का वेटेज है वो लगभग 20 से 25% के आसपास रहेगा। तो आप देख सकते हैं Paper-1 में there is exact weightage जो हम लोगों ने सोचा था, हम लोगों ने जो पुराने एनालिसिस पे आपको बताया था वही वेटेज है। There is a one question from electrostatics. Current से फर्स्ट पेपर में कोई क्वेश्चन नहीं था, ठीक है। कैपेसिटेंस से एक क्वेश्चन है, ईएमएफ से एक क्वेश्चन, ईएमआई से एक क्वेश्चन, इस पेपर में एसी से कोई क्वेश्चन नहीं है। फेयर वेटेज है क्योंकि हर एक चैप्टर को हम दे भी नहीं सकते क्वेश्चन, क्योंकि टोटल 30 चैप्टर होते हैं, हमें तो 17 क्वेश्चन चुनने हैं, तो फेयर वेटेज है इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का, ओके। और जो क्वेश्चन है ना डुएबल थे फर्स्ट पेपर में।
हाँ, केटीजी एंड थर्मोडायनेमिक्स की बात करें, अ, मेरा 5 से 10% का ही आइडिया था और यदि आप उस वीडियो को देखें अवेलेबल है हमारे चैनल पे, 10% वेटेज मैंने आपको बोला था लगभग। हाँ, यहाँ देख सकते हैं आप 11.67% वेटेज है। There are 2 questions from KTG. एक क्वेश्चन जो है वो तो साइकिल वाला था जिसमें आपको वर्क निकालना था, और एक दूसरा क्वेश्चन में वो, वो था, हाँ, उसमें आपको हीट कैपेसिटी दे रखी थी टेम्परेचर के प्रोपोर्शनल, I think वो फर्स्ट पेपर में ही था। तो, अ, ये दो क्वेश्चन है बच्चों जो कि यहाँ पे है, और लेकिन वेटेज जो है वो प्रॉपर है। If you talk about mechanics, we were expecting 20% weightage, तो यहाँ पर मैकेनिक्स का थोड़ा सा हमारे एक्सपेक्टेशन से कम वेटेज है। यहाँ पे काइनेमेटिक्स का कोई क्वेश्चन नहीं है, friction, circular, rigid body dynamics ये पूरा छूटा हुआ है, ठीक है। रिजिड, हाँ, रिजिड बॉडी है, दो क्वेश्चन है, ग्रेविटेशन छूटा हुआ है। उसके अलावा work power energy, NLM, mathematical tool, centre of mass, आप देख सकते हैं मैकेनिक्स वाला पोर्शन पूरा खाली है। तो जिन बच्चों को मैकेनिक्स से डर लगता है खासतौर पे, उन बच्चों के लिए तो ये आराम की बात थी, लेकिन थोड़ा सा वेटेज मुझे यहाँ पे कम लग रहा है। Now coming to fluid mechanics, वहाँ पे देखो फ्लूइड का एक क्वेश्चन था, है ना, स्ट्रिंग, साउंड और एसएचएम। हम, मैं जनरली इन तीनों टॉपिक्स पे 10% वेटेज एक्सपेक्ट करता हूँ, ठीक है। 10% इसलिए एक्सपेक्ट करता हूँ क्योंकि मोस्ट ऑफ the time एक क्वेश्चन स्ट्रिंग का आ जाता है, एक एसएचएम का आ जाता है, एक साउंड का आ जाता है, एक एसएचएम का आ जाता है। बट इस बार इन्होंने तीनों टॉपिक्स में से एक एक क्वेश्चन लिया है, तो हम कह सकते हैं कि जो कमी वहाँ मैकेनिक्स में रही वो इन्होंने यहाँ पूरी कर दी है। ये इलेवेंथ वाले पोर्शन का क्वेश्चन है, ठीक है। Then coming to practical physics, there is none, no question from error. There is one question from UND which is a very common question. आपको, अ, फिजिकल क्वांटिटीज के बीच में रिलेशन निकालना था, ठीक है। उसके अलावा ऑप्टिक्स की बात करें तो ऑप्टिक्स में जनरली वेटेज मैं फिर से बता रहा हूँ 10 से 12%, 15% एक्सपेक्ट करता हूँ, तो यहाँ 18% वेटेज है। One question from wave optics and 2 question from geometrical optics. ये था बच्चों फर्स्ट पेपर का ओवरऑल एनालिसिस। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट पेपर में कहीं ना कहीं कुछ जगह पे हल्का सा वेटेज ज़्यादा है, कुछ जगह पे हल्का सा कम है। यहाँ जो ये एसएचएम का क्वेश्चन है, देखो एसएचएम में मैकेनिक्स लगती है, तो इसमें, अ, कोलिजन अगर हो रहा है या इसमें आप सेंटर मास की वेलोसिटी निकाल रहे हो या कुछ भी इस्तेमाल कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं वो पार्शियली जो है आपका मैकेनिक्स का पोर्शन भी है। तो कह सकते हो कि डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। NLM, work power energy, centre of mass, इनका कोई क्वेश्चन इस पेपर में नहीं था। देखते हैं शायद Paper-2 में इसका कोई क्वेश्चन हो। Now coming to Paper-2, Paper-2 थोड़ा सा देखो, मुझे इसको देखकर लग रहा है this is imbalanced. 37% आप देखो इलेक्ट्रोडायनेमिक्स पूछा गया है, जिसमें थे 3 क्वेश्चन तो सिर्फ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पे पूछ लिए गए, यानी कि किसी बच्चे ने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स अच्छे से कर लिया होगा तो वो आराम से देखो यहाँ पे 3 क्वेश्चन तो उसको यहीं बन गए। कोई क्वेश्चन करंट का यहाँ पर नहीं है, कैपेसिटेंस का कोई क्वेश्चन नहीं है।
ईएमएफ के दो क्वेश्चन एक साथ, ईएमआई एक क्वेश्चन। पिछले पेपर में आप देखो, पिछले पेपर में भी एक सेकेंड चलते हैं, पिछला पेपर ये है, पिछले पेपर में भी करंट नहीं था, यानी कि Paper-1 और Paper-2 दोनों में करंट नदारत है। करंट का कोई क्वेश्चन इन्होंने लेना उचित नहीं समझा। हमने जो सात दिन पहले आपको एक टिप्स दिए थे उसमें मैंने खास तौर पे बोला भी था कि मुझे उम्मीद है कि मीटर्स पे कोई क्वेश्चन आ सकता है, बट वो जो उम्मीद है वो उस पर ये वाले पेपर खरा नहीं उतरा। उसके अलावा कैपेसिटेंस में भी देखो, मेरे को लग रहा था कि आरसी सर्किट पे कोई क्वेश्चन आना चाहिए, उस पर भी कोई खास क्वेश्चन नहीं था। अच्छा एक बात और बच्चों, इस बार जो आईआईटी ने नए टॉपिक्स जोड़े थे डैम्पिंग वगैरह, उस पर भी कोई मुझे कोई कोई क्वेश्चन उसमें नज़र नहीं आया। पोलराइजेशन पे ज़रूर एक क्वेश्चन था, लेकिन जो नए एडेड टॉपिक्स थे थोड़ा सा एक हवा सा क्रिएट हो गया था कि आईआईटी में डैम्पिंग आ गई, तो लोगों ने बहुत हाई लेवल की डैम्पिंग पढ़ ली, डैम्प्ड ऑसिलेशन, उसमें भी क्रिटिकल डैम्पिंग, और उसके अलावा आपकी कौन कौन सी डैम्पिंग होती है, अंडर डैम्पिंग, ओवर डैम्पिंग, सब पढ़ डाले, सबके डेरिवेशन कर डाले, लेकिन वैसा कुछ आया नहीं। यहाँ पर देखो केटीजी का वेटेज कम है, तो Paper-1 और 2 अगर हम बात करें तो इट विल बी बैलेंस। यहाँ मैकेनिक्स का थोड़ा सा वेटेज ज़्यादा है, बट देखो यहाँ पे सर्कुलर अभी भी गायब है, फ्रिक्शन गायब है, ठीक है, centre of mass, NLM, work power वो भी गायब है। इसका मतलब मैकेनिक्स जो भी पेपर सेटर, जिसने भी पेपर सेट किया है, that paper setter, that particular group of faculties जिन्होंने इस पेपर को सेट किया, they don't like mechanics. Sometimes it happens, कभी कभी क्या होता है कि वो मैकेनिक्स को बहुत लाइक करते हैं तो 25% 22% वेटेज आता है। इस बार थोड़ा सा वेटेज जो है मैकेनिक्स का कम दिख रहा है। सेकंड पेपर में फ्लूइड नहीं था, सेकंड पेपर में स्ट्रिंग साउंड का कोई क्वेश्चन नहीं था, लेकिन दो क्वेश्चन जो थे एसएचएम के थे, कॉम्प्रिहेंशन वाला क्वेश्चन था जहाँ तक मुझे याद है, इसमें दो क्वेश्चन थे और ये अच्छा क्वेश्चन था, डुएबल क्वेश्चन था, ठीक। Error and measurement, error and measurement का एक क्वेश्चन है इसके अंदर, सिंपल एरर कैलकुलेट करनी थी। एटॉमिक Physics का एक क्वेश्चन है, यानी मॉडर्न Physics, जहां मैं उम्मीद करता हूं दस परसेंट वेटेज रहेगा। एक बार देखता हूं पिछले पेपर में मॉडर्न Physics का वेटेज कितना था, हाँ छः छः परसेंट सात परसेंट वेटेज था। तो मॉडर्न Physics के साथ भी थोड़ा सा खिलवाड़ हुआ है इस बार, क्योंकि जनरली मॉडर्न Physics दस परसेंट आती है, कभी वो रेडियो एक्टिविटी पे क्वेश्चन आ जाता है, कभी आपका न्यूक्लियर Physics पे क्वेश्चन, मतलब वो बाइंडिंग एनर्जी पे क्वेश्चन आ जाता है, कभी इस पे क्वेश्चन आ जाता है आपका बोर मॉडल में आ जाता है, कभी एक्सरे में आ जाता है, कभी आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में आ जाता है। इसमें एक्सरे पे क्वेश्चन था, मोजले लॉ पे क्वेश्चन था, लेकिन ठीक है डुएबल क्वेश्चन था। वो जनरल जो पैटर्न होता है, जैसे कैरेक्टरिस्टिक और जो कंटिन्यूस एक्सरेज होते हैं उनके डिफरेंस को जो बच्चा समझ लेता है ना, उससे क्वेश्चन हो जाता है। ओके, ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स दोनों पे क्वेश्चंस थे।
Yes, so this is combined analysis of paper one and two. ये तो था बच्चों पेपर वन और टू का अलग अलग। अब कंबाइंड एनालिसिस की बात करते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं कि दोनों पेपर में मिला के जो आपका इलेक्ट्रोडायनेमिक्स है वो लीड कर रहा है, अट्ठाईस परसेंट से लीड कर रहा है। जो केटीजन थर्मोडायनेमिक्स है वो एक बिल्कुल वही वेटेज है जो सोचा जाता है। Mechanics is now trying to like cover up, क्योंकि एक पेपर में थोड़ा कम दिख रहा था, यहाँ कवर अप हो रहा है, सोलह परसेंट के आसपास मैकेनिक्स दिख रहा है दोनों में मिला के। फ्लूइड गायब है, वेव्स जो है ये यहाँ थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, वेव्स पे क्वेश्चन थे, शायद यहाँ फिल होना रह गया। वेव्स पे हमने देखा था कि पीछे क्वेश्चंस थे, वेव्स पे थे, सेकंड पेपर में नहीं था, लेकिन फर्स्ट पेपर में एक एक क्वेश्चन वेव्स पे थे। एक तो डॉपलर इफेक्ट पे क्वेश्चन था, तो यहाँ थोड़ा सा आप करेक्शन कर लीजिएगा। यहाँ पर साउंड वेव पे एक क्वेश्चन है, स्ट्रिंग वेव पे एक क्वेश्चन है और एस एच एम पे दोनों पेपर में क्वेश्चन हैं। ई एम वेव के ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं था, लेकिन हाँ उस पर पोलराइजेशन पे एक क्वेश्चन था, वेव ऑप्टिक्स का उसको क्वेश्चन मान सकते हैं आप लोग, है ना। तो ये ओवरऑल वेटेज है। हाँ, यहाँ देख सकते हैं कि टोटल थर्टी फोर में से इलेक्ट्रोडायनेमिक्स के दस क्वेश्चन हैं, हीट के तीन क्वेश्चन है, मैकेनिक्स के पाँच क्वेश्चन है, fluid mechanics and surface tension का एक क्वेश्चन है, वेव्स के पाँच क्वेश्चन है। पिछले वाली जो स्लाइड है उसमें ये वेव्स वाला नाम गलती से मिस हो गया था, लेकिन पाँच क्वेश्चन है। प्रैक्टिकल Physics के दो क्वेश्चन है, मॉडर्न Physics के दो क्वेश्चन है, ऑप्टिक्स के छः क्वेश्चन है। तो लीडर कौन है? लीडर है इलेक्ट्रोडायनेमिक्स और ऑप्टिक्स। आप देख सकते हैं कि अगर कोई बच्चा इलेक्ट्रोडायनेमिक्स और ऑप्टिक्स को भी अच्छे से कर लेता है तो आराम से वो दो हज़ार तीन हज़ार रैंक के करीब पहुंच सकता है, क्योंकि दो हज़ार ढाई हज़ार रैंक लाने के लिए आपको पचास परसेंट मार्क्स की ज़रूरत है। पचास से पचपन परसेंट मार्क्स में आप ढाई हज़ार दो हज़ार रैंक एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब ये देखते हैं पाई चार्ट में, वो तो हमने देख ही लिया कि सबसे बड़ा जो पीस है पिज़्ज़ा का वो इलेक्ट्रोडायनेमिक्स के पास है, उसके बाद ऑप्टिक्स है, फिर मैकेनिक्स है and so on. If you talk about toughness level, then the toughness level of our paper comes out to be one point four seven. Paper one का जो है वन पॉइंट फोर सेवन टफनेस है, क्योंकि देखो अगर कोई पेपर बहुत टफ होता है तो उसका लेवल आता है तीन, बहुत इजी आता है तो उसका लेवल आता है वन, और मॉडरेट आता है उसका लेवल आता है वन पॉइंट फाइव। ये वन पॉइंट फोर सेवन है, इसका मतलब हम कह सकते हैं कि इजी से मॉडरेट की साइड पे है। तो यहाँ देख सकते हैं कितने सारे क्वेश्चंस इजी हैं। ये जो मॉडरेट वाले क्वेश्चंस होते हैं इनको मॉडरेट लिखने के पीछे जो मकसद होता है, या तो क्वेश्चन लंबा है या फिर उसकी कैलकुलेशन थोड़ी सी इस तरह की है कि कुछ दिमाग लगाना पड़ रहा है, कुछ अरेंजमेंट करना पड़ रहा है, एडजस्टमेंट करना पड़ रहा है, या फिर कॉन्सेप्ट ही टफ है। तो आप देख सकते हैं कोई टफ क्वेश्चन नज़र नहीं आ रहा, ईजी मॉडरेट से भरा हुआ है।
यहाँ पर पेपर नंबर टू में ज़रूर एक क्वेश्चन टफ था, वो ट्राइंगल वाला क्वेश्चन वास्तव में टफ था और कई लोगों का गलत हुआ है वो, क्योंकि बच्चों को पता नहीं चल पा रहा था कि इंड्यूस्ड ईएमएफ जीरो वाला जो पॉइंट है वो कैसे ढूंढा जाए। That was really very tricky, है ना। उसके अलावा बाकी सब क्वेश्चन आप देख सकते हैं। एक क्वेश्चन ये ईएमएफ वाला जो था वो भी टफ था। ये मेरे ख्याल से वो वाला क्वेश्चन है जिसमें वो घूम करके आता है, जहाँ तक मुझे ध्यान है, फिर भी आप एक बार चेक करिएगा। So this is more than moderate, 1.70 इसका स्केल आता है, पिछले वाले का 1.47 था। तो ये सेकंड वाला पेपर आप देख सकते हैं डेटा के हिसाब से भी फर्स्ट पेपर के कंपैरिजन में टफ था। अगर हम दोनों पेपर की बात करें बच्चों तो 17 क्वेश्चन ऐसे हैं जो इजी है, यानी कि 50% पेपर आईआईटी ने इजी दिया है और लगभग लगभग आप देख सकते हैं कि 40% या उससे भी ज़्यादा 40% के आसपास पेपर ऐसा है जो कि मॉडरेट है। और कोई बच्चा अगर इसमें से 20% भी निकाल लेता है तो 50 प्लस 20 70% तक मार्क्स वो स्कोर कर सकता है। मत जाओ ना टफ वाले पे, छोड़ दो टफ वाले, आप इजी और मॉडरेट को भी अगर फोकस करते हो तो भी आप आराम से जो है अपनी मनचाही रैंक लेकर के आ सकते हो, है ना। आगे बढ़ते हैं। आ, इस बार देखो आ, मैंने वैसे पहले भी बोला था, पिछले वीडियो में बोला था कि ट्वेल्थ का वेटेज आजकल ज़्यादा आता है। यहाँ देख सकते हैं ट्वेल्थ का 53% वेटेज है और इलेवन का 47% वेटेज है। तो वेटेज वाइज जो है आजकल आईआईटी पिछले साल का भी पैटर्न आप देख सकते हो, इस साल का भी पैटर्न ऐसा ही है कि ट्वेल्थ दो तीन परसेंट ज़्यादा आता है। सो, अगर आप ट्वेल्थ पे ज़्यादा फोकस करते हो तो दो फायदे होते हैं, आपका बोर्ड में फ़ायदा मिलता है, जेईई मेन में फ़ायदा मिलता ही मिलता है, उसके अलावा आईआईटी में वेटेज थोड़ा सा ज़्यादा आता है। बच्चों 53 और 47 अगर आप डिफरेंस वाइज बात करोगे तो 6% का डिफरेंस है, जो कि एक अच्छा खासा डिफरेंस है। मुझे उम्मीद है कि ये एनालिसिस आपके काम आएगा, आपको इससे डेफिनेटली अपने आगे की स्ट्रेटेजी को बनाने में मदद मिलेगी। जो बच्चे आईआईटी की तैयारी करने वाले हैं अब आगे या कर रहे हैं, उनके लिए डेफिनेटली स्ट्रेटेजी बहुत काम की होगी। जिन बच्चों ने कल आईआईटी का एग्ज़ाम दिया है वो एनालिसिस को देख करके खाली हैप्पी हो सकते हैं कि yes you have done this, आपने इस पोर्शन में कितना काम किया। एक लास्ट बात और बोलना चाहता हूँ बच्चों, it is related with repeating. जैसे बहुत बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे पास आ रहे हैं और मैं पिछले 20 साल से Kota Coaching इंडस्ट्री में पढ़ा रहा हूँ, मैंने हर साल ये क्वेश्चन जो है हज़ारों बार सुना है कि शुड आई रिपीट. तो इस वीडियो के एंड में बस एक लाइन बोलना चाहता हूँ। वैसे तो आप लोग ये मार्क्स वगैरह का आइडिया लगा करके आप सोच सकते हो कि आपकी क्या रैंक आने वाली है, लेकिन शुड आई रिपीट एक यक्ष प्रश्न है, इसका कोई भी सही ढंग से आंसर नहीं दे सकता, लेकिन मैं अपना एग्जाम्पल लेके बता सकता हूँ। Yes I repeated, I was not able to crack JEE in class twelfth, then I repeated. Repeat करने वाले के पीछे एक रीज़न सबसे बड़ा ही होना चाहिए कि क्या जब इलेवन ट्वेल्थ में उसने आईआईटी की तैयारी करी थी तो क्या कहीं कोई कमी थी, क्या वो बीमार हो गया था, या उसको कोई अच्छा कोचिंग नहीं मिला था, उसको अच्छी एक्सपोजर नहीं मिला था, या वो हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाया था या दे पाई थी जो वो दे सकता है, तो उसे रिपीट करने में कोई नुकसान नहीं होता।
लेकिन अगर आपको लगता है कि आपने अपना हंड्रेड परसेंट ऑलरेडी दे दिया, इससे बेस्ट आप कर नहीं सकते और इसके अलावा मतलब इससे ज़्यादा आप कर नहीं सकते हो, आपने you have done your best, तो फिर एक साल बर्बाद करने का कोई मतलब नहीं है। तो जैसे मैं अपना बताता हूँ, मैंने इलेवन ट्वेल्थ में कोई कोचिंग नहीं की थी, तो मेरा जो बेस था कमज़ोर था, तो मेरे जैसे स्टूडेंट को रिपीट करने के लिए कोई ज़्यादा मेरे पास ऑप्शंस भी नहीं थे, मुझे रिपीट करना पड़ा क्योंकि मुझे फिर बाकी इंजीनियरिंग कॉलेज जो मिले थे स्टेट लेवल के मिल रहे थे। तो रिपीट का जो जो डिसीजन होता है ना बच्चों, उसमें एक तो आपको अपनी फैमिली को इन्वॉल्व करना है अच्छी तरह से, एक आपको दिमाग लगाना है कि करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, और उसके पीछे जो मेन एजेंडा होना चाहिए होना चाहिए कि अगर आप अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाए थे किसी भी रीज़न से, चाहे वो एक्सटर्नल रीज़न हो चाहे इंटरनल रीज़न हो, then repeating for IIT is not a bad choice. मैंने रिपीट का जो डिसीजन लिया था आज से कितने साल पहले, 1998 में जो रिपीट का डिसीजन लिया था, मैं आज भी उस डिसीजन को सोच करके मुझे अच्छा लगता है कि I did I I took a very good decision, क्योंकि उस डिसीजन की वजह से मैं आईआईटी में पहुंचा। और रिपीट करने के बाद भी लोग 500 में रैंक मारते हैं, 300 में रैंक मारते हैं। मेरे टाइम पे रिपीटर की रैंक रैंक आई थी टेंथ, ठीक है। आजकल रिपीट करने का बहुत ज़्यादा रहता नहीं है क्योंकि बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल रहते हैं, लेकिन यदि किसी भी कारण से कोई भी कमी रही है, आपको लगता है कि आप कुछ कर सकते हो, बेटर कर सकते हो, तो भाई एक साल और दे करके आईआईटी बॉम्बे, दिल्ली, कानपुर, खड़गपुर, गुवाहाटी जैसे आईआईटी में जाना, मद्रास या और भी कोई आईआईटी में जाना घाटे का सौदा नहीं है। So with this I will close. Best of luck to all of you. और ये सारा जो वीडियो मैंने आपको बनाया है, आज सुबह से जो हम वीडियो बना रहे हैं रिलायबल की टीम, मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि उन सब बच्चों के साथ ज़रूर शेयर करिए, अपने स्टेटस पे शेयर करिए। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो आपसे जुड़े हुए हैं उनके पास ये वीडियो पहुंचना चाहिए, क्योंकि हमारे ब्रांड एम्बेसडर आप हो जो इन वीडियो को देखते हैं, जो हमसे जुड़े हुए हैं। Okay, good luck, thank you.